अभी तो मैंने केवल चैनल्स पर ये फ्लैश होते देखा है, समन अभी मिला नहीं है। ऐसा लगता है कि भारत सरकार ने भी मुझे बड़े लोगों में शामिल करने का फैसला कर लिया है और इसलिए सीबीआई से सम्मन करवाया जा रहा है। एक अच्छी बात यह है कि उस तथाकथित स्टिंग कहिए, सीडी कहिए, जो कुछ कहिए, उसके 3 वर्जन चल रहे हैं। एक तो जो 26 मार्च को सारे देश की मीडिया को परोसा गया, जिसको मैंने तब भी फरेब कहा, आज भी फरेब कह रहा हूं। दूसरा वर्जन जो है, जो सोशल मीडिया में चल रहा है, सोशल मीडिया ने कुछ बातें कही हैं और जिसको देख करके मैंने ये रिएक्ट भी किया है कि हाँ, मैं उसमें हूँ, क्योंकि जो सोशल मीडिया ने जो फ्लैश किया है। और तीसरा जो है, एक दो न्यूज़पेपर्स ने ये क्लेम किया है कि उन्होंने पूरी बातचीत को लिया है और उसको दिया है। तो ये 3 वर्जन अभी तक हैं। अच्छी बात है कि सीबीआई एक इसकी ऑथेंटिक कॉपी हमको जरूर देगी और देने के बाद हमारा पूरा सहयोग रहेगा इस मामले में। और यह आश्चर्यजनक बात है कि देश का कानून यदि इतने साल की सेवाओं के बाद और पिछले 2 साल से uttarakhand की सेवा के बाद यदि सीबीआई से ही सम्मन करवाना है और uttarakhand के अंदर ये परंपरा डालनी है कि राजनीति में प्रतिशोध सम्मिलित होगा, तो फिर चलिए, भाजपा कई शुरुआतें कर रही है। उन्होंने दल बदल की शुरुआत करवाई, उन्होंने राष्ट्रपति शासन की शुरुआत करवाई, अब वो यहाँ सीबीआई युग की भी शुरुआत करवा रहे हैं, तो भाजपा को मुबारक हो।